Fearless.
Hello guys, मैं Uday Rakshit, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं Creta 2020 base model के MID में कि क्या Features और फंक्शन हैं MID में इसके। तो इसके MID को मैं आज एक्सप्लेन करने वाला हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्लीज़ वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो चलिए चलते हैं MID पे। तो जो Creta 2020 base model है, इस पर MID के कंट्रोल्स ये साइड दिए हुए हैं, जिसमें ये आपका चेंज करने का सेटिंग्स में जाने के लिए दिया हुआ है ये, और ये आपका ऊपर नीचे का, और ये ओके, ठीक है। तो चलिए सेटिंग्स पे चलते हैं। जैसे हम सेटिंग्स पे आते हैं, देखिए हमें सबसे पहला आता है लाइट्स। जो सबसे पहला है वो है लाइट्स। अब लाइट्स में हम लोग ओके करते हैं। तो अब लाइट्स में हम लोग को क्या क्या आ जाता है ना, illumination, one touch indicator, headlamp delay, ठीक है। तो इल्यूमिनेशन का हो गया ये आपका। जैसे आप इल्यूमिनेशन पे क्लिक करते हैं, ये आपको जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है उसकी जो लाइटिंग है, आप देख रहे हैं ये कम हो गई और ये मैक्स पे है। तो इसको बढ़ाने या घटाने का दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको हम मीडियम पे रखते हैं, पंद्रह पे, और ओके करते हैं। और बैक जब जाते हैं आता है वन टच इंडिकेटर। अब वन टच इंडिकेटर पे जब क्लिक करते हैं तो इसमें आपको बताता है कि आप जब इंडिकेटर को एक वन टच करते हैं, इस पर आपको कितने फ्लैशेस चाहिए, three flashes, five flashes, seven flashes. तो जो डिफ़ॉल्ट है वो five flashes, five three flashes पे है, तो हम इसको थ्री फ्लैशेस पे रहने, रहने देते हैं। अब चलिए बैक जाते हैं। अब आता है हेडलैम्प डिले। ये एक बड़ा अच्छा फीचर है, इसको फॉलो मी हम फॉलो मी होम भी कहते हैं। इसको मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। अगर आपको इसकी जानना है इसके बारे में तो आपको नेक्स्ट वीडियो में इसको एक्सप्लेन करूंगा। ये होता ही है कि आप मतलब गाड़ी को लॉक करके जैसे ही बाहर जाते हैं, लाइट जला के आप जैसे ही गाड़ी को लॉक करते हैं ना, तो ये लाइट्स अपने आप ऑफ हो जाती है। तो अब चलिए बैक पे चलते हैं। अब हमारा आता है डोर। तो डोर पे दो Features है, एक ऑटो लॉक, एक ऑटो अनलॉक अनलॉक। तो ऑटो लॉक हो गया ये कि जैसे ही स्पीड क्रॉस करती है ट्वेंटी या फोर्टी की, तो ये डोर्स अपने आप लॉक हो जाते हैं, ऑटोमेटिकली लॉक हो जाते हैं। तो ये अभी ऑन ऑफ किया हुआ है, नहीं सॉरी ऑन किया हुआ है। तो चलिए बैक पे जाते हैं। और दूसरा हो गया ऑटो अनलॉक। जैसे ही आप की निकालते हैं स्टीयरिंग से, वो डोर्स ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाते हैं। चलिए बैक पे चलते हैं। अब अब आता है साउंड। तो ये साउंड हो गया, जैसे कि आप पीछे बैक करते हैं तो जो सेंसर्स होती है, सेंसर्स की साउंड को कम ज़्यादा हम लोग यहाँ से कर सकते हैं। और welcome sound next हो गया, आपको welcome sound चाहिए या नहीं चाहिए। जैसे आप एंट्री करते हैं तो आपको एक welcome sound आता होगा हुंडई की, वो चाहिए या नहीं चाहिए आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अब चलिए बैक पे चलते हैं। कन्वीनियंस पे आ जाता है नेक्स्ट फीचर है कन्वीनियंस। अब कन्वीनियंस पे आते हैं हम लोग, वाइपर और लाइट्स डिस्प्ले और आईसी रोड वार्निंग, तो जो वाइपर डिस्प्ले है वो तो अगर आप वाइपर चलाते हैं तो आपको MID पे शो होंगे कि आपकी वाइपर चल रहे हैं। और दूसरी हो जा रही है आपकी आईसी रोड वार्निंग, जो कि इंडिया में उतना मतलब यूज़ यूज़ होता नहीं है, ज़्यादातर जहाँ स्नो एरिया है, जहाँ स्नोफॉल होते हैं वहीं ये काम आता है। तो चलिए अब बैक पे जाते हैं। अब नेक्स्ट आता है सर्विस इंटरवल। आप इसमें सेट कर सकते हैं कि आपको सर्विस कितने किलोमीटर पे चाहिए, आपको कितने किलोमीटर वार्निंग चाहिए गाड़ी से कि ये आपको सर्विस करवाना है गाड़ी। ये बहुत ही हेल्पफुल फीचर, इससे आपको पता चलता है गाड़ी कब आपको सर्विस में करवाना है, या इससे अलार्म टाइप का है कि आप अभी सेट कर दें कि आपको हज़ार किलोमीटर बाद सर्विस करवाना है, तो ये गाड़ी आपको अपने आप वो यहाँ सिग्नल शो करने लगता है कि आपकी गाड़ी सर्विस मांग रही है। अब चलिए बैक पे चलते हैं। नेक्स्ट आता है अदर फीचर। तो अब अदर Features पे आ जाता है फ्यूल इकोनॉमी ऑटो रिसेट। जैसे ही आप फ्यूल को डालते हैं इसमें, तो इसमें दो है, जैसे आप इसको क्लिक करते हैं आफ्टर व्हीकल ऑन और आफ्टर रिफ्यूलिंग। तो अभी आफ्टर रिफ्यूलिंग पे आए, इसका मतलब यही है कि जैसे ही आप गाड़ी को रिफ्यूल करते हैं, ठीक है, तो ये जो कांटा है, जो देखिए जो फ्यूल की जो कांटा है वो अपने आप ऊपर चला जाता है जब आप रिफ्यूल करते हैं, ठीक है। तो यही फीचर को आप दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं, या तो आप जब व्हीकल ऑन करें तब वो कांटा ऊपर जाए, या जैसे ही गाड़ी रिफ्यूल हो अपने आप वो ऊपर चला जाए। तो चलिए अब बैक पे चलते हैं। अब आता है फ्यूल इकोनॉमी यूनिट। ये आपको किलोमीटर पर लीटर चाहिए या लीटर पर हंड्रेड किलोमीटर चाहिए, ये आप यहाँ से सेटिंग कर सकते हैं। ज़्यादातर इंडिया में ज़्यादातर इंडिया में लोग किलोमीटर पर लीटर ही यूज़ करते हैं। अब आता है टेम्परेचर यूनिट, यहाँ पर आप सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पे सेट कर सकते हैं, लेकिन इंडिया में ज़्यादातर सेल्सियस चलता है, सबको सेल्सियस ही देखता था, यहाँ पर सेल्सियस डिफॉल्ट दिया हुआ है। अब चलते हैं बैक पे। तो नेक्स्ट फीचर है लैंग्वेज। आप लैंग्वेज यहाँ तीन लैंग्वेज दिया है, एक है हिंदी, एक इंग्लिश और तीसरा क्या है मुझे पता नहीं, डिफॉल्ट अभी इंग्लिश पे किया हुआ है, मे बी कोई अदर लैंग्वेज इंडिया का नहीं है। अगर आपको समझ में आ रहा होगा तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में बताएं इसका कौन सा लैंग्वेज है। अब नेक्स्ट आता है रिसेट। ये हो गया कि आपके जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग गाड़ी पे किए हुए हैं, ये आपको इसको रीसेट करना है या नहीं करना। तो मुझे नहीं करना है, मुझे जैसा है वैसे ही चलाना है, तो मैं इसको नो पे क्लिक कर देता हूँ। तो बस इतने सारे थे Features इस Base model के। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, और आपको अगर वीडियो समझ में ना आए तो कमेंट पे बताएं कि आपको कौन सा टॉपिक समझ में नहीं आया, मतलब आपको कौन सा फीचर समझ में नहीं आया, मैं उस फीचर को दोबारा डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.